हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Gk Tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड जीके एमसीक्यूज वाली सीरीज़ का। ये हमारा आज इकतीसवां पार्ट है, ठीक है। और इस वीडियो के अंदर भी हम उत्तराखंड से संबंधित 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जिनको आपको सॉल्व करना है और आखिर में अपना स्कोर कमेंट करके बताना है आपके आउट ऑफ ट्वेंटी यहाँ पर कितने मार्क्स आए हैं, ठीक है। साथ ही अगर आपने अभी तक प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हैं तो आप जाके प्लेलिस्ट में जाके आप उनको देख सकते हैं। चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आज का, अल्मोड़ा अखबार का सरकारी रजिस्ट्रेशन नंबर क्या था? देखिए आपको पता है अल्मोड़ा अखबार की जो स्टार्ट होता है यानी कि इसकी शुरुआत कब होती है, अल्मोड़ा अखबार का प्रकाशन कब से शुरू होता है? अठारह सौ इकहत्तर से, ठीक है। क्योंकि आपको पता है अठारह सौ सत्तर में अल्मोड़ा के अंदर किसकी स्थापना होती है? डिबेटिंग क्लब की स्थापना होती है। उसके बाद अठारह सौ इकहत्तर से एक अखबार निकलता है अल्मोड़ा अखबार, ठीक है। इसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर था वो था दस। पेपर में पूछा जा सकता है कि अल्मोड़ा अखबार का रजिस्ट्रेशन नंबर क्या था, संख्या दस थी, ठीक है। इसके समकालीन कौन सा अखबार था वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। अगला है अल्मोड़ा अखबार के प्रथम संपादक कौन थे? देखिए अल्मोड़ा अखबार जो कि अठारह सौ इकहत्तर में निकला, इसके जो पहले संपादक थे वो थे बुद्धि बल्लभ पंत, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, अल्मोड़ा अखबार के पहले संपादक बुद्धि बल्लभ पंत थे। और एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है, देखिए जब अल्मोड़ा अखबार शुरू हुआ अठारह सौ इकहत्तर से, तो ये अंग्रेज़ों को भी पसंद था। उस समय जो अंग्रेज़ थे यहाँ पर उनको भी ये अच्छा लगता था, ठीक है। और कब तक अंग्रेज़ों की जो नीति थी, अंग्रेज़ों का जो रवैया था, इसके प्रति अच्छा रहा। अगर आपको ऐसा प्रश्न बन जाए कि अल्मोड़ा, जो अल्मोड़ा अखबार था उसके प्रति अंग्रेज़ों की उदारता कब तक रही थी, तो आपका जवाब होगा उन्नीस सौ तेरह तक। क्योंकि आपको पता है उन्नीस सौ तेरह में अल्मोड़ा अखबार का जो संपादक था वो किसके हाथों में चला गया था? बद्रीदत्त पांडे के, ठीक है। तो आपको दो तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि अंग्रेज अल्मोड़ा अखबार को लेकर नरम कब तक थे? उन्नीस सौ तेरह तक, ठीक है। बद्रीदत्त पांडे ने अल्मोड़ा अखबार का संपादन कब से शुरू किया? उन्नीस सौ तेरह से। कब तक किया? उन्नीस सौ अठारह तक, जब तक ये बंद नहीं हो गया था, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला है, नंदा के जागर पुस्तक के लेखक कौन है? तो नंदा के जागर ये किताब किसकी है? ये किताब है बसंती देवी की या बसंती बिष्ट की, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है किसकी किताब है ये, बसंती बिष्ट की, बसंती देवी की। गणेश शैली इनकी ये किताब पेपर में पूछी जा चुकी है, काफ़ी प्रसिद्ध किताब है मसूरी मेडले, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, मसूरी मेडले किसकी किताब है? ये गणेश शैली की किताब है, ठीक है। अगला प्रश्न है, चित्रकार मौलाराम तोमर का जन्म कब हुआ था? देखिए इनका जन्म कहाँ हुआ था पहले ये देख लेते हैं। इनका जन्म होता है श्रीनगर में, ठीक है। और कब हुआ था? सत्रह सौ तैंतालीस में इनका जन्म होता है, ठीक है। और कब तक रहता है? अठारह सौ तैंतीस तक। तो नब्बे वर्ष तक ये जीवित रहते हैं, सत्रह सौ तैंतालीस से अठारह सौ तैंतीस तक। और इस बीच जितने भी पंवार शासक आते हैं उन सब का संरक्षण इनको प्राप्त था। तो ये आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है ना, कि अगर आपको पूछ लिया जाए इनमें से किस पंवार शासक का इनको संरक्षण प्राप्त था, तो इस अवधि में सत्रह सौ तैंतालीस से लेकर अठारह सौ तैंतीस तक जो जो आए, ठीक है, उन सब का इनको संरक्षण प्राप्त था।
एक और चीज़ इनके बारे में देखिए, इनकी माता का नाम क्या था? इनकी माता का नाम था रमा देवी, या कहीं पर रामो देवी भी लिखा है, ठीक है। एक और चीज़, इनके गुरु का नाम क्या था? इनके गुरु का नाम था राम सिंह, ठीक है। और इनकी जो सबसे प्रसिद्ध रचना है, अगर पेपर में पूछ ली जाए कि मौला राम की श्रेष्ठ रचना कौन सी है, तो वो है गढ़ राजवंश, ठीक है। तो गढ़ राजवंश किसकी रचना है? मौला राम की है, और मौला राम की ये सर्वश्रेष्ठ रचना है। अगर पूछा जाए किस भाषा में लिखी गई है ये वाली रचना, ये लिखी गई है ब्रज भाषा में, ठीक है। तो गढ़ राजवंश जो है ये ब्रज भाषा में लिखी है। इसके अलावा जो इनकी अन्य रचनाएं हैं, जैसे श्रीनगर दुर्दशा है, मनमत सागर है, अभिज्ञान का इन्होंने क्या करा था, अभिज्ञान शकुंतलम जो कालिदास की रचना है उसका इन्होंने हिंदी अनुवाद करा था। इसके अलावा गढ़ गीता संग्राम, ये भी इन्हीं की रचनाएं हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। मौला राम के पिता का नाम क्या था वो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। अगला है यमुनोत्री व गंगोत्री। गंगोत्री व यमुनोत्री का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? गंगोत्री और यमुनोत्री का जो प्रवेश द्वार कहा जाता है ये मसूरी को कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए दो प्रश्न यहाँ से बनते हैं। पहला, गंगोत्री और यमुनोत्री का प्रवेश द्वार मसूरी। अगर पूछा जाए चारों धामों का प्रवेश द्वार किसको बोला जाता है, तो वो हरिद्वार को बोला जाता है। ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है ना। चारों धामों का द्वार हरिद्वार। अगर पूछा जाए मंदिरों की नगरी किसको बोला जाता है, तो फिर द्वाराहाट को बोला जाता है मंदिरों की नगरी। अगर मसूरी की बात करें तो मसूरी को भारत का एडिनबरा भी बोला जाता है, पर्वतों की रानी बोला जाता है, ठीक है ना। और आपने कमेंट करके मुझे बताया था कि पहाड़ों का राजा किसको बोला जाता है, चक्राता को बोला जाता है, ठीक है। चलिए अगला है, ब्रिटिश गढ़वाल की प्रारंभिक राजधानी कहाँ स्थित थी? देखिए ब्रिटिश गढ़वाल की जो शुरुआती राजधानी थी वो कहाँ थी? श्रीनगर स्थित थी। बाद में ये पौड़ी स्थानांतरित कर दी गई थी। कब कर दी गई थी? 1840 में, ठीक है। उससे पहले कहाँ थी? श्रीनगर में थी। ये आपको ध्यान में रखना है। जौनसारी जनजाति में विवाहित कन्या को क्या कहा जाता है? तो जौनसारी जनजाति में विवाहित कन्या को किस नाम से बोला जाता है ये आपने यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी रयंती, ठीक है। तो जो विवाहित कन्या होती है उसको क्या बोला जाता है? रयंती। और जो अविवाहित होती है उसको बोला जाता है धयंती, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। और बाकी ये जो दोनों शब्द हैं ये क्या है? ये भोटिया जनजाति में वस्त्रों के एक प्रकार हैं, ठीक है। वस्त्रों के नाम है, आप ऐसा बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। विवाहित कन्या को ये रयंती बोलते हैं और अविवाहित कन्या को धयंती ये बोलते हैं, ठीक है। जौनसारी जनजाति की हमने यहाँ पर बात करी। अगला है, प्रसिद्ध जयराम आश्रम कहाँ स्थित है? देखिए जयराम आश्रम जो है इसकी लोकेशन है हरिद्वार में। हिमालय के खस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो हिमालय के खस ये किताब लिखी है डीडी शर्मा ने, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। एक और प्रसिद्ध किताब है एशिया की पीठ पर। एशिया की पीठ पर वो किताब किसने लिखी है? शेखर पाठक ने लिखी है, जिसमें इनका सहयोग किसने दिया था? उमा भट्ट ने दिया था, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखना है।
भक्त दर्शन की भी काफ़ी सारी किताबें जो कि प्रश्न में बनती हैं, पेपर में बनती हैं। जिम कॉर्बेट की अंतिम पुस्तक का नाम क्या था? देखिए आपको पता है जिम कॉर्बेट, इनका जन्म कहाँ होता है? ये नैनीताल में इनका जन्म होता है। अगर पूछा जाए कि किस मूल के थे तो ये आयरिश मूल के थे, यानी कि ये आयरलैंड के थे, ठीक है ना, आयरिश मूल के थे। जन्म नैनीताल में होता है, कब होता है? 1875 में, ठीक है, 1875 में जिम कॉर्बेट का जन्म नैनीताल में होता है और इनको क्या बोला जाता है? इन्हीं के नाम पर जो है वो कॉर्बेट राष्ट्रीय जो नेशनल पार्क है उसका नाम रखा गया है, ठीक है। यहाँ पर प्रश्न है इनकी अंतिम पुस्तक कौन है? इनकी अंतिम पुस्तक का नाम है ट्री टॉप, ठीक है, ट्री टॉप इनकी अंतिम पुस्तक है जो कि 1955 में प्रकाशित होती है। आपको पता है 1955 में ही जिम कॉर्बेट की मृत्यु होती है केनिया में, ठीक है ना, केनिया के अंदर नयरी करके एक जगह है, वहाँ पर इनकी मृत्यु होती है, ठीक है। इसके अलावा इनकी जंगल लोर है, the man eater of Kumaon भी इन्हीं की किताब है, माई इंडिया इन्हीं की किताब है, द टेम्पल टाइगर ये भी इन्हीं की किताब है, और एक और इनकी किताब है man eating leopard of Rudraprayag, ठीक है। तो ये सारी किताबें किसकी हैं? जिम कॉर्बेट की। ये अपनी एक बहन के साथ नैनीताल में रहते थे जिसका नाम था मैगी, ठीक है। तो इनकी बहन का नाम अगर पूछ लिया जाए तो वो क्या था? मैगी थी, जो कि इन्हीं के साथ रहती थी। और ये दोनों के दोनों कैसे रहे थे? आजीवन इन्होंने शादी नहीं करी थी, तो ये आपको ध्यान में रखना है। जिम कॉर्बेट की कोई भी पत्नी नहीं थी। निम्न में से किसे गुलाब राय के नाम से भी जाना जाता है? तो गुलाब राय अन्य नाम है किसका? ऑप्शन डी रुद्रप्रयाग का, ठीक है। अगर गुलाब घाटी बोलता तो फिर हम करते काठ गोदाम को। फाउंडी फोर्ज किस जनपद में स्थित है? तो फाउंडी फोर्ज जो है ये कहाँ स्थित है? इसकी लोकेशन है हरिद्वार में, ठीक है। पेपर में प्रश्न बन चुका है। अगला है नैथड़ा का किला कहाँ स्थित है? नैथड़ा का किला अगर पूछा जाए किसने बनवाया था या किस काल में ये बना था, तो गोरखाओं के द्वारा बनाया गया था, यानी कि गोरखा कालीन ये किला है, ठीक है। कहाँ स्थित है? अल्मोड़ा में। तो ये आपको ध्यान रखना है, नैथड़ा का किला ये अल्मोड़ा में स्थित है और इसको किसने बनवाया था? गोरखाओं के द्वारा इसको बनाया था। पर्टिकुलर किसने बनाया था वो चीज़ मुझे नहीं मिली, मैंने काफ़ी ढूंढा लेकिन मुझे नहीं मिला, बस इतना ही मिला कि ये कहाँ का है, गोरखा कालीन है और अल्मोड़ा में है, ठीक है। अगला है वर्तमान में राज्य वन्यजीव बोर्ड के अध्यक्ष कौन है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। देखिए वर्तमान में राज्य वन्यजीव बोर्ड के अध्यक्ष, हमने एक वीडियो में पढ़ा था कि जो राज्य वन्यजीव बोर्ड होता है इसका पदेन अध्यक्ष होता है राज्य का मुख्यमंत्री, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा त्रिवेंद्र सिंह रावत, ठीक है। तो अभी उत्तराखंड के मुख्यमंत्री कौन है? त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं, तो यही राज्य वन्यजीव बोर्ड के अध्यक्ष हैं, ठीक है ना, ये आपको ध्यान में रखना है। तुम चुप क्यों रहे केदार किसकी रचना है? तो ये रचना है हृदयेश जोशी की। अगला है टिहरी में महिला अस्पताल व जच्चा बच्चा केंद्र की स्थापना किसने करी थी? तो ये स्थापना किसने करी थी? महाराज कीर्ति शाह के द्वारा इस स्थापना को, इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। तो टिहरी के अंदर महिला अस्पताल और जच्चा बच्चा केंद्र की स्थापना किसने करी थी? कीर्ति शाह ने।
अगला है हिमालयन क्लाउड वैधशाला कहाँ स्थित है? हिमालयन क्लाउड वैधशाला जो है यह टिहरी गढ़वाल में स्थित है। और अगर पूछा जाए इसकी स्थापना कब की गई थी तो इसकी स्थापना फरवरी 2019 में इसको टिहरी में जो चंबा है वहाँ पर इसको स्थापित किया गया था, ठीक है। अगला है सर्वाधिक मुस्लिम कर्मचारी किस चंद शासक के शासनकाल में थे? सर्वाधिक मुस्लिम कर्मचारियों की बात हो रही है। देखिए अगर हम भारत की बात करें तो सर्वाधिक मुस्लिम जो थे वो किसके दरबार में थे? हिंदू सबसे ज़्यादा वो औरंगजेब के दरबार में थे, ठीक है। तो सर्वाधिक मुस्लिम कहाँ थे? ये औरंगजेब। आप इनको मतलब रिलेट कर सकते हैं औरंगजेब के, और ये दोनों समकालीन थे, ठीक है। तो औरंगजेब के दरबार में सबसे ज़्यादा हिंदू थे, इसके दरबार में सबसे ज़्यादा मुस्लिम थे, ठीक है। कौन था? बाज बहादुर चंद, क्योंकि ये उसी के समकालीन था। और किसके समकालीन था? शाहजहाँ के समकालीन था, क्योंकि इसको बहादुर की उपाधि शाहजहां से ही मिली थी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, चंद वंश में सर्वाधिक जो मुसलमान थे वो किसके राज्य में थे, किसके शासनकाल में थे? बाज बहादुर चंद के। और बाज बहादुर चंद दो मुगल सम्राटों के समकालीन था, औरंगजेब और शाहजहां के। रवाई परगने को टिहरी रियासत में कब शामिल किया गया था? देखिए रवाई परगने को टिहरी में कब शामिल किया गया यह आपने बताना है 1824 में, ठीक है। टिहरी में इसको शामिल किया गया 1824 में। आप मुझे कमेंट करके बताएंगे जो रवाई कांड हुआ था कब हुआ था, ठीक है। काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, मुझे पता है, लेकिन आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, ठीक है। देहरादून में तितली पार्क कहाँ स्थित है? देहरादून के अंदर तितली पार्क जो है ये कहाँ स्थित है? सही जवाब है लच्छी वाला में। देखिए आपको पता है देहरादून के अंदर कई सारे वाला हैं, ठीक है ना, जिनके नाम के पीछे वाला है, जैसे डोई वाला हो गया, राय वाला, मियाँ वाला, हर्रा वाला, है ना, काफ़ी सारे वाला है वहाँ पर, चुक्खू वाला हो गया। तो उन्हीं में से आपको ऐसे प्रश्न बन सकता है। तो अगर पर्टिकुलर पूछा जाए देहरादून के अंदर तितली पार्क कहाँ स्थित है, तो ये लच्छी वाला में स्थित है। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे Uttarakhand GK MCQ series का आज हमारा हमने इकतीसवां पार्ट देखा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा, क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे और साथ ही जो हमने एक्सप्लेनेशन देखी वो भी आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो ठीक है, वीडियो, वीडियो अगर आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends.